Hello friends, welcome back to my channel Indian YouTuber Neelam. तो अभी 10 बजे है, मैंने सुबह का कोई भी काम नहीं किया है क्योंकि आजकल मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए मेरा कोई सुबह का मॉर्निंग रूटीन रहा ही नहीं है। हालाँकि पहले ऐसा होता था कि मैं सुबह सुबह के जो सारे काम है ना वो जल्दी जल्दी से निपटा देती थी, लेकिन अभी कुछ भी ऐसा नहीं हो रहा है। तो अभी मैंने यहाँ पर मेरे लिए गर्म पानी मैंने कर दिया है और थोड़ा पानी ग्लास में भी निकाल दिया है और ग्लास में मैं थोड़ा सा नमक डाल के फिर जो वो नमक वाले पानी से हम गरारे करते हैं ना वो मैं कर लूँगी। और गर्म पानी ही आजकल मैं थोड़ा थोड़ा करके पी रही हूँ क्योंकि पानी मुझे बहुत ज़्यादा पीना है। और अभी मैं दोपहर के खाने की तैयारी कर रही हूँ, तो चावलों को मैं पहले नि, निकाल ले रही हूँ एक बर्तन में और उसमें देख रही हूँ क्योंकि मैं चावलों में ना गोलियाँ रखती हूँ। तो अभी चावलों को मैं अच्छे से देख लूँगी और उसके बाद इसे अच्छे से धो के फिर भीगने के लिए रख दूँगी ताकि चावल बहुत ही जल्दी जल्दी से पक जाए। और चावल में मैं आज सब्जियाँ डालने वाली हूँ, तो मसाला भात बोल लो या जो बोलना है वैसा ही मैं एक चावल रेडी कर रही हूँ। तो सब्जियों में गाजर थे, आलू है, प्याज और टमाटर थे, तो बस यही सब्जियाँ बची थी। तो अभी इनका ही मैं इस्तेमाल करके मसाले वाले भात बना दूँगी, चावल बना दूँगी। तो अभी सब्जियों को मैंने अच्छे से धो दिया है और अभी इसे मैंने मोटा मोटा ही काट के रख दिया है। तो अभी यहाँ पर कढ़ाई में मैंने तेल गरम करने के लिए रखा है। तेल जैसे ही गरम होता है उसके अंदर जो राई जीरा आप डालना चाहते हो या खड़े मसाले डालना चाहते हो वो डाल दीजिए। और इसके बाद मैंने जो पेस्ट बना के रखी थी ना वो पेस्ट मैं इसमें डाल दूँगी और पेस्ट को मैं भून लूँगी। पेस्ट मैंने अच्छी खासी डाली है क्योंकि इसमें मुझे लाल मिर्च नहीं डालनी थी, इस वजह से अदरक लहसुन हरी मिर्च की ये पेस्ट है। और पेस्ट को थोड़ी देर भूनने के बाद मैंने ये जो सब्जियाँ काटी थी ना उसे मैंने इसमें डाल दिया है और इसे मैं थोड़ी देर के लिए सब्जियों को ऐसे ही मैं चलाते हुए भून लूँगी। और यहाँ पर चावल जो मैंने धो के भीगने के लिए रखे थे ना वो भी अभी तैयार हो चुके हैं। तो अभी चावलों को सब्जी के साथ मैं अच्छे से भून लूँगी और इसके बाद इसमें जितना भी मुझे पानी डालना है, हल्दी पाउडर, नमक जो भी डालना है वो मसाले डाल के इसे पकने के लिए मैं रख दूँगी। क्योंकि आजकल ऐसा हो रहा है ना कि खाने पीने का मन नहीं करता है मेरा, तो मैं ऐसा ही कुछ हल्का फुल्का खिचड़ी या मसाला भात या वैसा ही बना के मैं खा लेती हूँ। तो इसमें बच्चों की डिमांड थी मम्मी मैगी भी डालना, तो मैंने एक ही जो पैकेट में से निकाली मैगी का टुकड़ा और उसे ही मैं इसमें डाल रही हूँ ताकि चावल के साथ मैगी भी पक जाए। तो मैगी को मैंने तोड़ के इसमें डाल दिया है और अभी मैं पानी डाल के इसे ढक ढक के पका लूँगी। और ये मैगी का मसाला है जिससे ना टेस्ट अच्छा आ जाता है, तो वो भी मैंने डाल दिया है। और थोड़ा सा मैं बाद में ना गरम मसाला भी डाल दूँगी और पानी मैं गरम वाला ही डाल रही हूँ ताकि जल्दी से ये चावल और सब्जियाँ पक जाए। तो अभी हमारे मसाला भात मैं ढक ढक के पका लूँगी। तो एक्चुअल में हुआ क्या है ना कि मुझे एक हफ़्ते पहले से ही गले में तकलीफ़ होने लगी थी। तो आजकल अभी माहौल ऐसा चल रहा है ना कि हमें थोड़ा सा डर लगा रहता है कि भाई कहीं कोरोना तो नहीं है तो हमने डॉक्टर के पास गए, हमने डॉक्टर को सारी बात बताई। तो मुझे कोरोना नहीं हुआ है, मुझे गले में सूजन आ गई है। इस वजह से मुझे खाने पीने में परेशानी होने लग गई थी और बहुत सी बेचैनी भी लगने लग गई थी। इसलिए मैं कुछ भी काम ठीक से कर ही नहीं पा रही थी क्योंकि खाना पीना जाता नहीं है तो हमारी बॉडी है ना बहुत ही कमज़ोर सी हो जाती है। तो यही हालात ऐसे ही चलते हुए मैं फिर डॉक्टर को बता के आई तो डॉक्टर ने तीन चार टेस्ट करने के लिए बोले हैं। तो अभी हमने वो टेस्ट करवा लिए हैं, उसका रिपोर्ट अभी तक आया नहीं है। रिपोर्ट जैसे ही आएगा तभी पता चलेगा कि मुझे एक्चुअल में गले में हुआ क्या है। तो देखिए इस वजह से सारे काम काज जो है ना वो मेरे बहुत ही लेट लेट से चल रहे तो अभी मैं जो चा हमने बनाए थे ना चावल मसाला भात, वो अभी खा लिए हैं और कपड़े ये दोपहर का टाइम हो चुका है। तो कपड़े मैंने मशीन में ही डाल दिए थे। बहुत ही लेट लेट मेरा सारा काम होता जा रहा है। तो अभी कपड़े हो गए हैं तैयार, सूख के भी तैयार हो गए। तो अभी उन्हें थोड़ी देर के लिए धूप में रख दूँगी ताकि वो अच्छे से सूख जाए। और खाना पीना हमारा हो चुका है तो अभी मैं यहाँ पर बर्तन भी क्लीन करती जा रही हूँ। क्योंकि कई बार है ना, ठीक नहीं रहता है तो मन नहीं करता है, लेकिन जब भी ऐसा हो जाए कि भाई अच्छा है तो फिर ऐसा लगता है कि थोड़ा बहुत काम निपटा ले, क्योंकि हम नहीं करेंगे तो काम वहाँ का वहाँ ही रुक जाएगा। इस वजह से अभी ये दोपहर का मैंने सारा काम पूरा कर दिया है और ये पूरा करते करते तीन बज गए थे और उसके बाद मैं लेट गई थी और अभी ये रात के खाने की मैं तैयारी कर रही हूँ। तो आज खाने में सूखी ही भिंडी की सब्ज़ी और सूखी आलू की सब्ज़ी बना रही हूँ, जो भुजिया कहते हैं ना वही। तो देखिए यहाँ पर भिंडी की भुजिया हमारी तैयार हो चुकी है और उसी कढ़ाई में मैंने अभी आलू की भुजिया बनाने के लिए भी रख दी है। तो बस आजकल मेरी ऐसी ही तबीयत की वजह से खाना बनाने का, खाने का बिल्कुल भी मन नहीं है, लेकिन ये किए बिना चलता भी नहीं है ना, इस वजह से मेरे वीडियो भी काफ़ी लेट लेट आ रहे हैं। लेकिन एक दिमाग को है ना मैं दूसरी जगह पे ले जाने के लिए वीडियो बनाती हूँ। ऐसा नहीं है कि बीमार है तो हम वीडियो नहीं बनाएंगे, लेकिन एक दूसरे राह पे अगर हम दिमाग को लेके जाए तो थोड़ी देर के लिए ही सही बीमारी हमसे दूर तो चली जाएगी और इससे काफ़ी फ़ायदा भी हो सकता है। तो मैंने यही सोच के वीडियो बनाना शुरू किया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छे अगर लग जाए ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आप मेरी चैनल को पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो देखिए मैंने फिर से गर्म पानी करने के लिए रख दिया है और जो आलू की भुजिया बनाई थी ना उसे भी मैं देखती जा रही हूँ। यहाँ पर रोटियाँ बनानी शुरू हो गई है तो सभी को अभी गर्मा गर्म मैं खाने के लिए दे दूँगी। तो फ्रेंड्स, बस आज के इस वीडियो को मैं यहीं पर ही पूरा करती हूँ। आशा करती हूँ अगर आपको अच्छा लगे है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। Bye bye.